भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो मणिपुर से 14 जनवरी से जिसकी शुरुआत हुई, सड़सठ दिनों का यात्रा और 6700 किलोमीटर का सफ़र। ये बिहार का सफ़र है और बिहार में ये है आपका किशनगंज। जहाँ देख सकते हैं राहुल गांधी सभी का अभिवादन स्वीकार करते हुए आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। पीछे में आप देख सकते हैं यहाँ के लोकल सांसद एमडी जावेद हैं। साइड में आप देख सकते हैं प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह हैं और सामने आप देख सकते हैं यही वो बस है जो बस मणिपुर से शुरू होकर के मुंबई तक जाएगी, जिस बस में राहुल गांधी सफ़र कर रहे हैं। और इस बस के माध्यम से, यानी कि पैदल यात्रा इसको ना बोल करके बस के माध्यम से यात्रा चल रही है। हाँ, जहाँ पे आम आवाम है, जनता है, वहाँ पे ये पैदल जाने का काम कर रहे हैं। वहाँ पे लोगों से मिल भी रहे हैं, सभा का संबोधन भी कर रहे हैं और भीड़ आप वाकई में देख सकते हैं। जब ये यात्रा यानी कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा जब बंगाल से बिहार में प्रवेश की तो अनुमानता भीड़ आप लगा सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे खास तौर से इसमें सबसे ज़्यादा नवयुवक थे, नौजवानों की संख्या बहुत ज़्यादा थी और नौजवान इसमें काफ़ी मिलजुल करके एकत्रित हुए थे। सामने देख सकते हैं आपको बस दिखाई दे रही है। ये एक चौक है जिस चौक पे इंतज़ार यहाँ की किशनगंज की जनता जो है वो कर रही है राहुल गांधी की, कि राहुल गांधी आएंगे, उनकी एक झलक, उनका अभिवादन और उनसे मिलना, फिर अपनी बात करना, बात रखना, ये सभी चीज़ों का इंतज़ार किशनगंज की जनता कर रही है। तो देख सकते हैं साफ तौर पे तस्वीरों में कि एक एक लोग चौक चौराहा पे खड़े हैं राहुल गांधी के इंतज़ार के लिए। खैर हम बात करें तो ये यात्रा बिहार में है और बिहार में यात्रा पूरे तीन दिन रहेगी। तीन दिन में चार जिला को कवर कर रही है यात्रा। किशनगंज से जिसकी शुरुआत हुई है, किशनगंज के बाद आपका araria, araria के बाद पूर्णिया, पूर्णिया के बाद कटिहार। ये यात्रा चार जिला को कवर करते हुए फिर बंगाल में यात्रा प्रवेश कर जाएगी, फिर बंगाल से ये यात्रा झारखंड जाएगी, फिर बिहार में आएगी। ऐसे जैसे इसका रूट मैप है, बॉर्डर लग जाता है तो यात्रा बिहार में आ जाती है, बंगाल में चली जाती है, फिर झारखंड में, फिर बिहार में, ऐसे करके यात्रा का रूट मैप बना हुआ है। खैर यहाँ पे देख सकते हैं प्रशासनिक अधिकारी हैं, डीआईजी हैं, बड़े-बड़े अधिकारी जो है वो कहीं ना कहीं सुरक्षा में मुस्तैद देखे जा रहे हैं। इसका मुआयना कर रहे हैं राहुल गांधी की जो यात्रा है, जो बस है, उसके आने से पहले ये लोग मुआयना, रूट क्लियर करवाना, फिर एक एक व्यक्ति को अपना जो इनका सिपाही है उसको गाइडलाइन देना और उसके हिसाब से फिर कार्य करना, क्योंकि एक सुरक्षा का बहुत बड़ा जिम्मेवारी है, सुरक्षा की बहुत बड़ी चीज़ है। राहुल गांधी एक नेशनल लीडर है और इसको देखते हुए इस यात्रा में और इस शेड्यूल में यहाँ के जो जिलाधिकारी है, एसपी हैं, कप्तान है, सभी लोग पूरी तरह से यहाँ पे मुस्तैद देखे गए। बिहार पुलिस के जवान मुस्तैद देखे गए। यानी सुरक्षा जो है चप्पे चप्पे पे देखा गया। आ, पहले से लोगों को साइड कराना, जो भी जनता यहाँ पे उमड़ी हुई है, जो भी जनता आई हुई है, तो साफ आप तस्वीरों में देख सकते हैं राहुल गांधी की ये यात्रा भारत जोड़ो न्याय यात्रा। इससे पूर्व भारत जोड़ो यात्रा जो कन्याकुमारी से कश्मीर चली थी और ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा देख सकते हैं आप साफ तौर पे ये राहुल गांधी है जो आप तस्वीरों में देख सकते हैं गा, गाड़ी में सवार है और इनके सुरक्षा बल के जो जवान है सभी यहाँ पे मुस्तैद है। साफ आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि यही राहुल गांधी है जिनको देखने के लिए, एक झलक पाने के लिए यहाँ पे पूरी तरह से जो जनता है वो पागल हुई है। तो साफ आप देख सकते हैं। तो यही और तस्वीर जो आपको दिखाने का प्रयास किशनगंज से किया जा रहा है। साफ आप देखिए किशनगंज में जो उमड़ी हुई भीड़ है। और यहाँ पे एक चीज़ आपको बताएं तो पूरे बिहार में 40 लोकसभा में congress के पास अगर एक सीट है तो है यही किशनगंज की, जिसके वर्तमान सांसद है डॉक्टर एम डी जावेद, यही एक सांसद है। देख सकते हैं यहाँ पे लड़कियां हैं जो भी आई हुई हैं राहुल गांधी को देखने के लिए। ये रोड का दृश्य है जहां से यात्रा araria की तरफ, ये यात्रा किशनगंज से araria की तरफ मूव कर गया है। तो यहाँ का ये दृश्य है रोड पे, रोड के दोनों साइड जो जनता है, ख़ास तौर से यहाँ पे मैंने बताया नवयुवक और बच्चियाँ लड़कियाँ भी है, जो हर कोई आ, कैमरा कर रहा है, हर कोई आ, इस तस्वीर को कैच करना चाहता है, इस पल को यादगार बनाना चाहता है कि हाँ हमारे इस सुदूर गांव से, इस पिछड़े हुए गांव से, क्योंकि बाढ़ प्रभावित एरिया है, यहाँ से राहुल गांधी कभी गुजरे थे, राहुल गांधी गए थे, तो इसको एक यादगार पल लोग बनाने का कार्य भी कर रहे हैं इस यात्रा के दौरान। दो रोड के दोनों तरफ लोग खड़े हैं, आ, कोई सेल्फी ले रहा है, कोई वीडियो क्लिक कर रहा है, हर कोई इंतज़ार में है कि हाँ हमारे गांव के बगल से, हमारे रोड के बगल से राहुल जी गुजरे और मैं उस यादगार पल को याद बना लूँ। तो देखिए आप साफ तस्वीरों में देख सकते हैं यहाँ पे पूरी तरह से भीड़ जो है, होर्डिंग है, पोस्टर है, सब जगह सब चीज़ लगा हुआ है। और यहाँ पे रोड के दोनों साइड जो जनता है वो खड़ी है, किशनगंज की जो जनता है वो खड़ी है अभिवादन के लिए कि राहुल गांधी आएंगे और राहुल गांधी का हम सभी अभिवादन करेंगे। और उनसे आ, मिल कर के बात करना तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि इतनी ना सुरक्षा की बात है, जिसको ध्यान में रखते हुए चप्पे चप्पे पे जो किशनगंज के प्रशासनिक तौर पे आला अधिकारी है सभी मुस्तैद हैं और सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं आ, साइड में खड़े होकर के एकांत में एक तरफ से खड़े होकर के राहुल जी का स्वागत कर रहे हैं और राहुल गांधी का अभिवादन भी स्वीकार कर रहे हैं। तो ये आम आवाम है आपका किशनगंज का। और किशनगंज जो एरिया है वो एक सुदूर पिछड़ा एरिया में जाना जाता है और यहाँ पे सबसे ज़्यादा अगर आबादी की बात की जाए तो माइनॉरिटी की है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा आबादी माइनॉरिटी की है। और इसी का then कहा जाए, इसी का तरीका कहा जाए कि यहाँ पे वर्तमान जो सांसद है डॉक्टर एम डी जावेद है। देखते रहिए, बने रहिए हमारे चैनल पे। धन्यवाद।